जय हिंद everyone, I Seema your computer teacher. बेटा आज हम अपने लेसन फाइव टक्स पेंट की रीडिंग कंप्लीट करने जा रहे हैं। Let's start. बेटा पेज नंबर फोर्टी सिक्स तक हम रीड कर चुके हैं। आज हम फोर्टी सिक्स से नया टॉपिक उठा रहे हैं, magical effects. The magic tool is used to apply magical effects in the drawing canvas. Let us see, let us see some of these effects. सबसे पहला है ब्रिक्स। ब्रिक्स क्या होती है? ईंट। ये ईंट जैसा आपको डिजाइन दिखाई दे रहा है। The effect is used to draw bricks. There are two kind of bricks, large and small. यहाँ पर टू टाइप्स आपको दे रखी है ब्रिक की, लार्ज एंड स्मॉल। ये इफेक्ट हम यूज कर सकते हैं। Blur, this effect fades the created picture. ये क्या करता है, उसको थोड़ा सा फेडेड दिखाता है। कोई भी पिक्चर है, यहाँ आपको क्लियर दिख रही है, यहाँ आपको वो फेडेड दिखती है, उन्हें हम ब्लर बोलते हैं। Chalk, this effect is use to make part of the picture look like एक चॉक ड्राइंग। ये आपको एक चॉक जैसी ड्राइंग दिखाई देगी। हम इधर चेक कर सकते हैं हाफ एरिया में। नेक्स्ट है drip. This effect is use to make the picture look like it is dripping away. ये हमें ड्रिपिंग की तरह दिखाई देगी। नेक्स्ट है flower. This effect adds readymade flowers of the selected colour. हम यहाँ पर रेडीमेड फ्लावर्स बना सकते हैं अपना कोई भी कलर सिलेक्ट करने के बाद। नेक्स्ट है fold. This effect is use to fold down the corners of the drawing canvas. हम इस तरह से फोल्ड, जैसे कि पेपर की तरह फोल्ड हुआ दिखाई दे रहे हैं ना, हम ये भी टक्स पेंट के अंदर कर सकते हैं। नेक्स्ट है fill. This effect is use to fill the selected colour in the specific closed area of the picture. कोई भी जो क्लोज्ड फिगर है, जैसे कंप्लीट क्लोज है, तो हम इसके अंदर कोई भी कलर को फील कर सकते हैं। जैसे कि हमने सर्कल में पर्पल कलर यूज़ किया है, लीफ में हम ग्रीन कलर यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह हम जो भी फिगर बनाएंगे उसमें किसी भी तरह का कलर फील कर सकते हैं। Foam, this effect is use to for adding foam bubbles. इस टाइप के जैसे फोम टाइप बबल्स होते हैं वो हम उसके अंदर अपनी पिक्चर के अंदर ऐड कर सकते हैं। ग्रास, इस टाइप से हम ग्रास को ऐड कर सकते हैं। This effect is use to draw grass. Next page, glass tile. This effect display a picture as if it is made of glass tiles. ये ग्लास टाइल्स की तरह हमारा जो है टाइल का जो डिज़ाइन होता है उसकी तरह हमें ये दिखाई देगा। Next rain. This effect adds rain drops in our drawing. ये रेन ड्रॉप हम अपनी किसी भी पिक्चर में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है rails. This effect is use to draw connecting train track. ये हम ट्रेन का जो ट्रैक होता है उस टाइप से हम रेल्स भी बना सकते हैं। नेक्स्ट है ripples. This effect is use to make ripples wave over on an image. किसी भी इमेज के अंदर हम ये छोटे छोटे रिपल्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये इधर ध्यान से देखेंगे आपको दिखाई देंगे, ये भी हम ड्रा कर सकते हैं। नेक्स्ट है snowball. This effect is use to cover the drawing canvas with snowballs. हम ये अपने पूरे कन्वास को स्नोबॉल के साथ भी दिखा सकते हैं। स्नोफ्लैक, ये स्नोफ्लैक्स हैं, वो बॉल्स हैं, तो यहाँ पर ये छोटे छोटे स्टार्स जो दिखाई दे रहे हैं ये क्या है, flakes. This effect is use to cover the drawing canvas with snowflakes. Wavelets, this effect is use to make the picture in the drawing canvas wave up and down. हम किसी भी पिक्चर को अप डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट है waves. This effect is use to make the picture in the drawing canvas waves left and right. हम किसी भी तरह की वेव्स, ये छोटे छोटे ऐसे आपको जिगजैग टाइप दिखाई दे रहे हैं ना, ये हम बना सकते हैं। स्मार्ट टिप इसके अंदर है, click the top of the canvas then for shorter wave और click at the bottom for the longer wave. Next to apply magical effects. हम मैजिकल, किसी भी मैजिकल इफेक्ट को अप्लाई करने के लिए क्या करेंगे, क्लिक ऑन मैजिक, मैजिक पर जाएंगे, हम क्लिक करेंगे मैजिक टूल पर। The pointer will turn to magic wand, हम मैजिक वैंड पर जाएंगे। Scroll down and choose magical effect from the selector. जितने भी हमने अभी मैजिकल इफेक्ट्स पढ़े हैं उनमें से जो भी हम यूज़ करना चाहते हैं हम उसे चूज करेंगे। Click the effect you want, जो आप चाहते हैं उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। पिक ए कलर, फिर हम कलर चूज करेंगे। Click and drag to see the magic. फिर हम अपना देखो सबसे पहले मैजिक पे गए, नंबर टू पॉइंट हमने डाउन पॉइंट पर गए, थ्री पर हमने चूज़ कर लिया कि हम फ्लावर बनाना चाहते हैं, फोर पर हमने क्या किया, कलर चूज़ कर लिया, हम इस कलर के फ्लावर बनाएंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर जहाँ जहाँ ड्रैग किया, जहाँ जहाँ हमने क्लिक किया, वहाँ हम हमारे क्या आ गए, फ्लावर्स आ गए। Dear student, next add to knowledge. Some magical effects such as chalk drip, wavelets, waves etcetera do not work on blank canvas. ये किसी खाली कन्वास पर काम नहीं करेंगे। We need to create a drawing using other tool. हमें यहाँ और दूसरे टूल को यूज़ करने के बाद ड्राइंग बनानी पड़ेगी, उसके बाद ही हम किसी मैजिकल इफेक्ट को वहाँ पर बना सकते हैं। नेक्स्ट है अंडू एंड रीडू। अंडू और रीडू का मतलब है the undo tools is use to reverse the last action. ये वापस से हमारे लास्ट एक्शन पर हमें ले आता है। We can undo multiple actions in reverse order by pressing the undo tool multiple times. Next, redo. This tool is used to reverse the action of the undo. It means that if we have pressed the undo tool by mistake, then we get the effect of our un undone action back by pressing this button. देखेंगे, ये देखेंगे हम यहाँ पर, यहाँ पर ये पिक्चर हम इरेज कर चुके हैं। जब हम इरेज कर चुके हैं, अगर हम अंडू करेंगे, इरेज पार्ट रिट्रीव्ड, हमारा ने हमने जो पार्ट इरेज कर दिया वो दोबारा से हमें मिल जाएगा, और रीडू करेंगे तो वो वापस चला जाएगा। अंडू और रीडू में होता ही यही है, अगर हमने टाइपिंग करते टाइम यहाँ पर अगर कुछ राइट डाउन किया है और वो गलत हो गया और हमने उसको रेज कर दिया, लेकिन बाद में हमें पता लगा कि वो ठीक है, तो हम अगर अंडू करेंगे तो हमें वो वापस से मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट है सेविंग ए पिक्चर। किसी भी एक पिक्चर को सेव करने के लिए the save tool is use to store our picture in the computer. Click on save tool from the toolbar to save your picture. The picture gets saved. हम जब भी अपनी किसी भी पिक्चर को सेव करना चाहते हैं तो वो हम उसके सेव ऑप्शन पर जाएंगे और उसे क्लिक करेंगे तो हमारी पिक्चर सेव हो जाएगी। Add to knowledge, there is no need to mention the file name as Tux Paint saves your files as a thumbnail. एक वो थंबनेल के थ्रू आपकी जो फाइल है वो ऑलरेडी सेव हो जाएगी। ओपनिंग ए पिक्चर, किसी भी पिक्चर को ओपन करने के लिए the open tool is use to open a saved Tux Paint picture. हमारी जो भी टक्स पेंट के अंदर सेव है पिक्चर उसको ओपन करने के लिए click on open tool from the tool bar. Tool bar से हम ओपन बटन पर क्लिक करेंगे। Click on the picture you want to open, फिर हम उस पिक्चर पर क्लिक करेंगे जो पिक्चर हम चाहते हैं ओपन करना। क्लिक ऑन ओपन बटन, फिर हम ओपन बटन पर क्लिक करेंगे। सबसे पहला फर्स्ट पॉइंट है ओपन। हम ओपन में गए, हमारे पास जो जो पिक्चर्स है वो आपको सामने दिखाई देंगे आपके डिस्प्ले पर। हमने इस पिक्चर को उठाया, इसको उठाने के बाद हम उसे ओपन करेंगे तो हमें कंप्लीट वो पिक्चर वहाँ पर ओपन दिखाई देगी। क्लोजिंग टक्स पेंट अब आ गया है। अब हम अपने टक्स पेंट को कैसे क्लोज करेंगे। The quit tool is use to close the Tux Paint program. जो क्विट टूल होता है वो हमारा यूज़ होता है पेंट को बंद करने के लिए। क्लिक ऑन क्विट, ये जो है टूल हमारा, हमें इसके ऊपर जाना है। From tool from the tool bar, tool bar से we get a message as show shown, हमें वहाँ पर एक मैसेज मिलेगा। Click tick to close Tux Paint, यहाँ दो मैसेज आपको मिलेंगे, yes save it, no don't bother saving, yes replace the old one, no save a new file. हमें दोनों ऑप्शंस वहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे हमें दिखाई देंगे। You may click this to go to back to drawing canvas. अगर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें वापस ले जाएगा हमारे कन्वास पर हमें कुछ भी पेंट करने के लिए। If you close the program, अगर आप प्रोग्राम को बंद करना चाहते हैं without saving the changes made, Tux Paint till remind you to save it. अगर आप किसी जो भी पिक्चर आपने ओपन कर रखी है आप उसे सेव करके क्लोज करना चाहते हैं तो आप उसे पहले सेव करेंगे, उसके बाद आप अपने टक्स पेंट को क्लोज करेंगे। स्लाइड शो, अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट पार्ट पर। नेक्स्ट पार्ट जो है हमारा वो क्या है, slide show. Slide show means a series of picture displayed in a sequence. The slide button is used to see a slide show.
Of all the saved drawings on full Tux Paint window automatically one by one. इसके अंदर क्या होगा, जो भी हमारी पिक्चर्स होते हैं वो वन बाय वन हमें दिखाई देंगी। क्लिक ऑन ओपन टूल, सबसे पहले हम ओपन टूल पर जाएंगे। ओपन टूल पर जाने के बाद we see all the save Tux pictures together, हमें सारी पिक्चर्स एक साथ दिखेंगी जैसे कि हमने यहाँ देखा था। Now click on the slide button, फिर हम स्लाइड बटन पर जाकर क्लिक करेंगे। Click on the pictures in order you want to display them. आप जोन जोन सी पिक्चर्स को डिस्प्ले करना चाहते हैं आप उन पर क्लिक करेंगे। The slide number will appear at their longer right corner. Right corner में हमें नंबर्स मिलेंगे। Click on play button to start the slide show. अब देखेंगे सबसे पहला पॉइंट ओपन बटन पर गए, हमने जो जो फाइल्स के अंदर हमारी पिक्चर है वो सब है यहाँ पर, हम सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर नंबर थ्री पॉइंट में क्या कर लिया, ये इन पिक्चर्स को क्या कर लिया, सिलेक्ट कर लिया फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे, थर्ड पे, फोर्थ पे, फिफ्थ पे। फिर क्या करेंगे, यहाँ प्ले का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। ये क्या होगा, आपको वन बाय वन एक एक पिक्चर दिखेगी। सबसे पहले वन नंबर पे आपने जो सिलेक्ट की है वो दिखाई देगी, फिर टू नंबर, फिर थ्री नंबर, फिर फोर नंबर, फिर फाइव नंबर। इस तरह से स्लाइड शो आप अपने पिक्चर्स को वहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट है बेटा let us summarise. अब हम समराइज करेंगे अपने कंप्लीट चैप्टर को, जो कि हमने दो वीडियो के पार्ट्स में हम कंप्लीट इसे पढ़ चुके हैं। Tux Paint is a program to create picture. ये पिक्चर्स क्रिएट करने के लिए होता है। The new tool is use to choose a readymade picture और a blank page for the drawing canvas. हम ड्राइंग कन्वास के अंदर अपनी रेडीमेड पिक्चर भी चूज कर सकते हैं और ब्लैंक पेज भी ले सकते हैं। The stamp tool show small readymade pictures which we can use used like stickers. Stamp tool के अंदर हमें बहुत सारी रेडीमेड पिक्चर्स मिलती हैं, स्टिकर के थ्रू हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं। The lines tool is used to draw straight strokes using the same brushes as of the paint tool. Line tools के अंदर से हम कोई भी अपनी पिक्चर्स को बनाना चाहते हैं, ब्रश यूज़ करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं हम पेंट कर सकते हैं। Erase tool is use to erase a part of the picture. Erase tool किसके लिए यूज़ होता है? किसी भी पार्ट को रेज करने के लिए। Shapes tool is use to draw readymade shapes. जो शेप्स टूल होता है उसमें हम कोई भी रेडीमेड शेप को ड्रा कर सकते हैं। Save tool is use to store our picture in our computer. Save tool का यूज़ क्या होता है? हम किसी भी पिक्चर, जो भी पिक्चर हमने बनाई है उसको सेव करने के लिए यूज़ करते हैं। The open tool is use to open a saved Tux Paint picture. जो भी हमारे टक्स पेंट के अंदर पिक्चर्स हैं अगर हम उन्हें ओपन करना चाहते हैं तो हम ओपन टूल का यूज़ करेंगे। The quit tool is use to close the Tux Paint program. जो क्विट टूल होता है वो प्रोग्राम को को किस लिए क्या यूज़ होता है? प्रोग्राम को बंद करने के लिए यूज़ होता है। Next last dear student, slide show means a series of pictures display in the sequence, जो कि हमने अभी पढ़ा है। स्लाइड शो के अंदर क्या होता है, हम अपनी पिक्चर्स को वन बाय वन हम देखना चाहें तो उनको हम देख सकते हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट, आई होप आप सबको इस लेसन की रीडिंग अच्छे से समझ में आ गई होगी। टक्स पेंट हमारी विंडो सेवन, विंडो टेन के अंदर मिलेगा आपको, सॉरी विंडो सेवन के अंदर नहीं, विंडो टेन के अंदर आपको मिलेगा। जिनके घर पर अगर कंप्यूटर या लैपटॉप है, अगर वो टक्स पेंट आप बना पा रहे हैं घर पे, देख पा रहे हैं आप अपने लैपटॉप के अंदर या कंप्यूटर के अंदर, तो बेटा हो सके तो आप मुझे कोई भी पिक्चर वहाँ ड्रा करने के बाद फ़ोटो क्लिक करके अपनी ऑनलाइन क्लास में शेयर करें, ताकि जो और स्टूडेंट्स हैं वो भी करने के लिए रेडी हो जाए कि वो भी कुछ अच्छा बना कर देखे कंप्यूटर पर। ठीक है dear students, now bye bye everyone.